सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप लोग जहाँ भी होंगे एकदम अच्छे एकदम मस्त होंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं kis karne ke fayde। देखो यार, किस भी कई प्रकार के होते हैं, कई तरीके से किया जाता है, सबका करने का अपना तरीका होता है, अपना स्टाइल होता है, अपना तजुर्बा होता है। बट यहाँ पे आज हम आपको बताने वाले हैं किस के फ़ायदे क्या होते हैं और इसे करने से कौन-कौन सी बीमारियाँ दूर होती हैं और किस किस समय करने से काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है। एनी टाइम आपका जब भी मन करता है तब कर लेते हो, तो उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं। हम बात करने वाले हैं सुबह सुबह बासी मुँह किस करने से क्या फ़ायदे होते हैं, इससे कौन सी बीमारी दूर होती है। देखिए, अगर आप सुबह सुबह आप किस करते हो तो हमारे लार में एक ऐसा हार्मोन्स होता है जिसे हम गुड हार्मोन्स कहते हैं, वो हमारे हार्मोन्स को एक्टिव रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इससे हमारे स्वास्थ्य काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहता है और ये हमें खुश यानी प्रसन्नता का एक तरीके से संचार करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। और इसके दूसरे फ़ायदे ये होते हैं कि अगर हमेशा तनाव में रहते हो या फिर अगर आपको बिल्कुल भी हंसना, किसी के सामने बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता, तो आप अपने कपल के साथ, आप अपने Partner के साथ रोज़ाना सुबह बासी मुँह किस करना शुरू कर दीजिए। देखिए, आपके शरीर में जो हार्मोन्स रिलीज होगा वो आपको हैप्पी रखने में मदद करेगा, आपको कुछ करना ही नहीं होगा। क्योंकि हमारे जीवन में हर चीज़ जब भी कुछ होता है तो हमारे जीवन का एक हिस्सा होता है। तो हमें स्वस्थ रखने के लिए हमें एक, जैसे कि कहते हैं ना, खुश रहो, हैप्पी रहो, मस्त रहो, तो हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, हमारे शरीर को सेहतमंद रखने के लिए, हमारे माइंड को फ्री रखने के लिए खुश रहना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं खुद के परिवार के टेंशन में या कुछ कोई और भी बात होती है, ऑफिस जॉब के टेंशन होता है, तो भाई वो हंसना ही भूल जाते हैं, खुश रहना ही भूल जाते हैं। छोटी-छोटी बात पे गुस्सा, चिड़चिड़ापन आने लगता है। फैमिली भी कुछ कहती है तो फटाक से गुस्सा आ जाता है। तो इन सभी बातों को नज़रअंदाज करके आप अपने Partner के साथ कम से कम पाँच मिनट तक प्यार से उसके साथ अगर आप किस करते हो रोज़ाना सुबह बासी मुँह, ध्यान दें जब भी आप किस कर रहे हो तो मुंह फ्रेश हो, साफ हो, दुर्गंध ना आती हो, इस बात का खास ध्यान दें। अगर आपके मुंह से हमेशा दुर्गंध आती है तो आप ब्रश कर लें, इलायची का सेवन करें या फिर लौंग का सेवन करें या फिर आप हरी सौंफ का सेवन करें, इससे आपके मुंह की दुर्गंध जो है दूर हो जाती है। जैसे कि अगर आपको आंखों से पानी गिरता है, अगर आपके हमेशा सर में दर्द रहता है, तो इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलता है। जिनको हार्ट से जुड़ी समस्या है उनको तो काफ़ी ज़्यादा हैप्पी रहने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे लोगों को किसी न किसी तरीके से खुश करने के लिए आप अगर उनके Partner हैं, जैसे कि जिनको हार्ट से जुड़ी समस्या है, अगर उनके Partner है तो उनको भी रोज़ाना सुबह आप कोई भी किसी भी तरीके से उनको किस किया करें, उनको किसी भी तरीके से सुबह सुबह हैप्पी रखने की कोशिश करें। सुबह सुबह जितना आप हंसोगे उतना आपके शरीर में हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होगा, जो कि आपको स्वस्थ रहने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। तो दोस्तों, ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। Thank you.